हेलो गाइस, सभी जवानों व पेंशन भोगियों को मेरा नमस्कार। आप देख रहे हैं V.K.CREATOR यूट्यूब चैनल। तो आज के इस video में हम बात करने वाले हैं csd Canteen से बड़े एफडी आइटम जैसे two wheeler, four wheeler, refrigerator, AC, ऐसे सामान आप घर बैठे ही खरीद पाएंगे। इसके लिए आपको कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर रजिस्टर करना होगा। तो चलिए इस video में आपको बताने वाला हूं रजिस्टर कैसे करें। तो बिना देरी किए video को शुरू करते हैं। आप सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे और आप यहां पर सर्च करेंगे csd.afd। तो चलिए मैं ये सर्च कर लेता हूँ। आपके सामने afd.csdindia.gov.in की मेन वेबसाइट आ जाएगी। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। आपके सामने कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट का कुछ ऐसा इंटरफेस सामने आएगा। आप नीचे थोड़ा स्लो डाउन करें। आपके सामने लिखा हुआ है शॉप नाउ, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आप इसे थोड़ा नीचे स्लो डाउन करें। आपके सामने लिखा हुआ है न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपके सामने रजिस्टर फॉर्म ओपन हो गया है। आप सबसे पहले आप यहाँ पर जो आपके कैंटीन का जो ग्रोसरी कार्ड है वहाँ जो नाम लिखा हुआ है सेम वही नाम आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद सेकंड ऑप्शन में आप यहाँ पर अपना कार्ड का जो मेन जो बड़े-बड़े अंकों में जो नंबर लिखा हुआ है csd card के ऊपर आप वो डालेंगे। उसके बाद आप कैंटीन कार्ड के बैक साइड में चिप नंबर लिखा हुआ होगा, आप वो यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर डालकर सेंड ओटीपी पर क्लिक करके अपना ओटीपी वेरीफाई कर लें। इसके बाद आप एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पर क्लिक करके आप यहाँ से अपनी कैटेगरी चुन सकते हैं। आप सर्विसमैन हैं या एक्स सर्विसमैन हैं। तो चलिए मैं एक्स सर्विसमैन सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से अपनी ऑर्गेनाइजेशन सेलेक्ट करें, जैसे आप आर्मी से हैं, नेवी से हैं, एयरफोर्स से हैं, कोस्ट गार्ड से हैं या अन्य कोई डिफेंस सिविलियन है तो आप यहाँ सेलेक्ट कर लें। उसके बाद आप अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर आप अपनी जो भर्ती की ज्वाइनिंग डेट है वो यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद आप रिटायरमेंट डेट यहाँ पर डालेंगे। यहाँ आप ऑफिसर, जेसीओ या जवान है तो वो यहाँ सेलेक्ट कर लें। उसके बाद यहाँ पर अपना पीपीओ नंबर डालेंगे। आप यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर दर्ज करें।
उसके बाद आप जो भी यूज़र नेम अपना रखना चाहते हैं अपने इच्छा अनुसार अपना एक यूज़र नेम टाइप करें। उसके बाद अपनी ईमेल यहाँ पर फिल करेंगे। वही ईमेल आपको कंफर्म ईमेल पर क्लिक करके वही ईमेल यहाँ पर कंफर्म करनी है। उसके बाद आपके जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं वो यहाँ पर पासवर्ड रखें और वो कंफर्म पासवर्ड यहाँ पर दर्ज करें। उसके बाद आप अपने चेक बॉक्स पर I agree पर क्लिक करके ये कैप्चा वेरीफाई करके सबमिट बटन पर क्लिक कर दें। आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। आपको एक एसएमएस आएगा जिसमें लिखा हुआ होगा कि आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। आप यहाँ पर अपना यूज़र नेम व पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लें और आप यहाँ पर जो भी आइटम खरीदना चाहते हैं यहाँ से ऑनलाइन खरीद सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को आप पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।